हम बात कर रहे हैं PNB की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो स्टॉक में हमको छोटी मोटी गिरावट के साथ ही क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। गिरावट के बाद सपोर्ट लेके स्टॉक बाउंस बैक हुआ है, हायर हाई पैटर्न हमको देखने के लिए मिला है। और स्टॉक ने रिजेक्शन कहाँ फेस किया है, 138 के लेवल पर, जहाँ इससे पहले स्टॉक दो दफ़ा रिजेक्शन फेस करता नजर आया था। रिजेक्शन लेकर गिरावट भी दिखाई थी। 130 के लेवल को PNB breakout करके यहाँ से बड़ी उड़ान, बड़े टारगेट हमको दिखा सकता है। 130 के लेवल के ब्रेकआउट के बाद PNB में हमको बड़ी बाइंग, बड़ा जंप देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि हम देख सकते हैं दोस्तों जब स्टॉक गिरावट के बाद बाउंस बैक हुआ है 138 तक के टारगेट दिखाए और 124 125 के लेवल से बाउंस बैक हुआ है स्टॉक। तो जब हमको रैली दिखाया है तो उसके बाद अपने हाई से कुछ बड़ा सेलिंग हमको देखने के लिए नहीं मिला। स्टॉक अपने हाई के आसपास ही हमको सस्टेन होता नजर आया। जैसी जितनी रैली देखने के लिए मिली हमको उतना बड़ी गिरावट यहाँ सेलिंग देखने के लिए नहीं मिली। यानी जो बड़े पिलर्स थे वो अब भी यहाँ पर बने हुए और अपने हाई के आसपास स्टॉक सस्टेन हो रहा है, बड़ा सेलिंग देखने के लिए नहीं मिल रहा है, तो ब्रेकआउट के चांस ज़्यादा बनते हैं। अगर गिरावट आती है तो इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा। ये जो लेवल है जहाँ से इससे पहले स्टॉक ने रिजेक्शन दिखाया था 135 का लेवल, इसको ब्रेकडाउन कर गया तो अगला सपोर्ट 132 का लेवल रहेगा। और स्टॉक अब जब तक इस लो के ऊपर है तब तक बड़ी गिरावट नज़र आना मुश्किल है। 124 125 का लेवल अब हमको नज़र रखना है दोस्तों इसी लेवल पर, 138 के लेवल पर अपना पहला टारगेट रहेगा 138। इसको ब्रेकआउट कर गया तो 140 और 140 के ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में हमको 144 से लेके 150 तक के टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। 140 के ब्रेकआउट के बाद हमको PNB में बड़ा जंप, बड़ी बाइंग भी देखने के लिए मिल सकती है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।